जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 नवंबर और 7 नवंबर के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में क्या ग्रह नक्षत्रों की स्थितियां होंगी, कौन से योग बनेंगे और वो आपकी दिनचर्या को इन दो दिनों में किस तरह से प्रभावित करेंगे, आपके प्रेम जीवन को, पारिवारिक जीवन को, कार्यक्षेत्र को, नौकरी को, व्यापार को, शिक्षा और स्वास्थ्य को, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले तो हम इन दो दिनों के नक्षत्र, तिथि और योग के बारे में जान लेते हैं। 6 नवंबर की बात करते हैं तो ये कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है और शुक्रवार का दिन है। इस दिन आर्द्र नक्षत्र रहेगा सुबह छह बजकर पैंतालीस मिनट तक, उसके बाद पुनर्वसु नक्षत्र लग जाएगा। इस दिन बड़े ही सुंदर योग बन रहे हैं, सिद्ध और साध्य। चंद्रमा सुबह तक मिथुन राशि में है, उसके बाद कर्क राशि में जाएंगे और सूर्य तुला राशि में चल रहे हैं। सुबह साढ़े आठ बजे तक ये स्वाति नक्षत्र में रहेंगे सूर्य, उसके बाद इनका नक्षत्र बदलेगा और ये विशाखा नक्षत्र में चले जाएंगे। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा, इस दिन रवि योग बनेगा और इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। अब 7 नवंबर कृष्ण पक्ष के शनिवार का दिन है। सुबह साढ़े सात, सात बजकर तेईस मिनट तक षष्ठी तिथि है, उसके बाद सप्तमी तिथि लग जाएगी और सुबह आठ बजकर पाँच मिनट तक पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा, उसके बाद पुष्य नक्षत्र शुरू हो जाएगा, जो कि एक बेहद खास बहुत ही अच्छा नक्षत्र माना जाता है। शनिवार का ये दिन है। सूर्य भी विशाखा नक्षत्र में आ चुके हैं तुला राशि में और चंद्रमा कर्क राशि में आ चुके हैं। इस दिन त्रिपुष्कर योग बन रहा है सुबह से और रवि योग भी बन रहा है। साथ ही इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर छब्बीस मिनट तक रहेगा। तो जो चंद्रमा की स्थिति है वो काफ़ी अच्छी है और आपके तो दसम भाव और एकादश भाव में चंद्रमा बैठे हुए हैं। साथ ही ये दोनों भाव तो अच्छे हैं ही, लेकिन जो योग बन रहे हैं उनका प्रभाव बड़ा अच्छा रहेगा। देखिए, 7 तारीख को पुष्य नक्षत्र होगा, त्रिपुष्कर योग बनेगा, रवि योग बनेगा, सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा। इन योगों में ये जो अभी आ, समय चल रहा है ये खास तौर से योगों की आ, वजह से बहुत ही विशेष समय होता है, जो ये दीपावली के पहले 7 दिन से शुरू होता है। तो यहाँ खरीदारी के लिए बड़े अच्छे संयोग बनते हैं, शुभ कार्यों के लिए संयोग बनते हैं, काम को बढ़ाने के लिए ये जो योग होते हैं बहुत ही लाभदायक होते हैं।
अब ये कन्या राशि के लोगों के लिए दो दिन किस तरह दिनचर्या को परिवर्तित करने वाले होंगे, तो चंद्रमा आपके दसम भाव में होंगे, एकादश भाव में होंगे। सबसे पहले 6 नवंबर का जो दिन है, चंद्रमा आपके दसम भाव में होंगे, कर्म के भाव में। तो यहाँ आपको एक तो अपने कार्यक्षेत्र के द्वारा जो आपने मेहनत की है, आपके कार्यक्षेत्र के द्वारा आपको उसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा। इस समय आप सभी के साथ बड़ा अच्छा व्यवहार करेंगे, मेल जोल आपका बढ़ेगा, अच्छा आपका समय रहेगा। ये ऐसा समय होगा जब अपने काम के आप खुद मुरीद होंगे और ज़्यादातर समय आप अपने काम में भी बिताने वाले हैं, लेकिन साथ ही अपने परिवार को भी महत्व देंगे। इस दौरान घरेलू खर्चे बढ़ सकते हैं और घरेलू खर्चे आपके देखिए जीवन में एक अहम अहमियत रखते हैं, क्योंकि ये समय है खर्चों का, ये समय है घर में खर्च करने का। इस दौरान कहीं घूमने फिरने का प्लान भी आप कर सकते हैं, कहीं घूमने फिरने भी जा सकते हैं। आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में आपके लिए कुछ पदोन्नति के योग भी बने हुए हैं, बोनस वगैरह के योग बने हुए हैं। माता जी का स्वास्थ्य है, अगर कुछ खराब चल रहा था तो उनका स्वास्थ्य भी सुधरेगा, घर परिवार में खुशियां भी कायम रहेंगी। तो स्थितियां तो बहुत हद तक आपके लिए अच्छी निर्मित हो रही हैं। ये दिन जो है सकारात्मकता से भरा रहेगा, ऊर्जा का स्तर भी बढ़ेगा। जो लोग खासतौर से लकड़ी का बिजनेस करते हैं, लकड़ी से जुड़ा हुआ किसी भी तरह का फर्नीचर बनाते हैं या आप किसी भी तरह से लकड़ी से जुड़ा बिजनेस करते हैं, उनके लिए बहुत बड़ा फायदे का दिन ये साबित होगा। विवाहितों के लिए भी अच्छा समय है और इस दौरान आपके वैवाहिक जीवन में बड़ी खुशियां रहेंगी, खुशियां आपके घर परिवार में बसने वाली हैं। इस दौरान आप अपने परिवार की किसी समस्या को सुलझाने का प्रयास भी करेंगे और दूसरे लोग आपके फैसले की कदर करेंगे, आपकी कुशलता, आपकी योग्यता की तारीफ करते हुए दिखाई देंगे। ये समय आप की जो सहायता होगी, जो आप लोगों की सहायता करते हैं, उस चीज़ को काफ़ी सराहा जाएगा यहाँ, तो अनुकूल समय है। उसके बाद चंद्रमा जो है आपके लाभ भाव में आ जाएंगे, ग्यारहवें भाव में, और ये जो स्थिति होगी काफ़ी अच्छी होगी। एक तो आपके जो बड़े भाई बहन हैं उनसे कुछ संबंधों में परेशानी चल रही थी तो वो परेशानी दूर होगी। आपके कार्यक्षेत्र में आप अपने वरिष्ठ अधिकारियों से अच्छे संबंध बना पाएंगे और आपको अच्छे लाभ भी मिलेंगे। लेकिन विद्यार्थियों को थोड़ा सा सावधानी रखनी होगी। विद्यार्थियों का एक तो मन भटका रहेगा, पढ़ाई में नहीं लग पाएगा, शिक्षा में अड़चने आ सकती हैं और जो आपका काम है, जो आपका वर्क है वो पेंडिंग रह सकता है। तो आपको फोकस करना है अपने काम के ऊपर, वरना पेंडिंग वर्क इतना हो जाएगा कि आप पूरा ही ना कर पाए। तो विद्यार्थी को विद्यार्थियों के लिए थोड़ा सा फोकस करने का ये समय है। इस समय कुछ बदलाव की उम्मीदें भी बनी हुई हैं, कुछ आप बदलाव करने के बारे में सोच रहे हैं। ये बदलाव आपके कार्यक्षेत्र में हो सकता है, आपके परिवार में हो सकता है, आपकी नौकरी में हो सकता है।
इस दौरान आपके दिमाग में किसी बात को लेकर कुछ बेचैनी सी भी रहेगी और इस बदलाव को लेकर आप अपने कुछ बॉस से, अधिकारियों से बात करते हुए भी दिखेंगे। जिस पर आप पूरा भरोसा करते हैं उस पर, उससे आप इन बातों को कर सकते हैं। इसके साथ ही आप ये भी सुनिश्चित कर लें कि जो आपको कुछ अवसर प्राप्त होने वाले हैं उसमें आप किस तरह की योजना जो बना रहे हैं उस योजना का एक बार आप अपने जो बॉस हैं, आपके जो अधिकारी हैं, उनसे आप राय मशवरा ज़रूर लें। आपकी गतिविधियां काफ़ी अच्छी होंगी जो असीमित लाभ होने की तरफ इशारा कर रही हैं। शेयर मार्केट से जुड़े लोगों के लिए इस समय लाभ की उम्मीदें बनी हुई हैं। आप काफ़ी अच्छा कुशलता से भरा कार्य इस दौरान करेंगे। अपनी काम में सजग रहेंगे। आर्थिक रूप से फायदे के ये दिन है। लाभ भाव में चंद्रमा लाभ दिलाने का पूरा प्रयास कर रहे हैं और ये फायदा आपको पदोन्नति के रूप में भी हो सकता है, प्रोत्साहन राशि के रूप में भी हो सकता है, लेकिन लाभ की उम्मीदें जरूर बनी हुई हैं। इसके अलावा देखिए 7 नवंबर को पुष्य नक्षत्र बन रहा है। खरीदारी करने के लिए आप कुछ भी खरीदना चाहते हैं, वाहन है, घर है, सोना चांदी, कपड़े, तो इस नक्षत्र में आप खरीदें, बहुत ही शुभ नक्षत्र है और आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन जो 6 नवंबर का दिन है, इस दिन भी सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा, ये सुबह के वक्त है, तो ये भी आपके लिए अच्छा समय रहेगा। लेकिन 7 नवंबर का दिन बहुत उपयुक्त समय है। और देखिए 7 नवंबर से अगली दीपावली तक पुष्य नक्षत्र के बड़े अच्छे योग बन रहे हैं किसी भी खरीदारी के लिए। प्रेम जीवन में आपके लिए अच्छा समय रहेगा। आप अपने परिवार में इस समय गर्म जोशी से सबका स्वागत करेंगे। प्रेम संबंध भी, दाम्पत्य जीवन भी अच्छा रहेगा, आत्मिक सुख मिलेगा। इस दौरान कुछ नई दोस्तियां भी आपकी बन सकती हैं और कुछ नए रिश्ते भी आपके इस दौरान बन सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधी देखा जाए तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। एक तो रसोई में काम करते समय नुकीली धातुओं से सावधानी रखनी है, चाकू वगैरह से, या मशीन वगैरह, आप मशीन पे कुछ कार्य करते हैं तो वहाँ भी आपको सावधानी रखनी होगी, सतर्क रहने की आवश्यकता होगी। बाकी 2 दिन काफ़ी अच्छे हैं, इन दोनों को एंजॉय करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।